नमस्कार, मैं हूं Sukriti Roy और आप देख रहे हैं Oneindia Hindi. हाल ही में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने बीजेपी में लालकृष्ण आडवाणी के कथित तौर पर अपमान को मुद्दा बनाया था। उन्होंने अपने एक भाषण में कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आडवाणी जी को जूता मारकर स्टेज से उतार दिया था, जिसको लेकर काफी चर्चा हुई। इस बीच सोशल मीडिया पर वायरल एक इमेज के जरिए ये दिखाने की भी कोशिश हो रही है कि बीजेपी अध्यक्ष Amit Shah ने भी लालकृष्ण आडवाणी की बेइज्जती की है। इस इमेज में ये कैप्शन भी लिखा गया है कि खुलेआम बेइज्जती, अहंकार की पराकाष्ठा, अपने बुजुर्ग नेता को पीछे भेज रहे हैं जिन्होंने पार्टी को खड़ा किया। वहीं वीडियो में दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में एक फोटो में बीजेपी के एक मंच पर मोदी, शाह और आडवाणी दिखाई दे रहे हैं, तो वहीं फोटो में Amit Shah Advani को उंगली से पीछे की तरफ इशारा करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अब इसी फोटो से जुड़ा वीडियो अब सामने आ गया है, जिसमें ये साफ साफ दिखाई दे रहा है कि पहले शाह और आडवाणी कुछ बात करते हैं, फिर शाह आडवाणी को पीछे जाने का इशारा करते हैं और आडवाणी चले जाते हैं। बता दें कि फोटो की तफ्तीश में ये पाया गया है कि फोटो में किया जा रहा दावा भ्रामक है और इसे जिस तरह से वायरल किया जा रहा है उससे उस फोटो से जुड़े तथ्यों का गलत मतलब निकलता है। अब आपको दिखाते हैं वो पूरा वीडियो जिसमें इस फोटो से जुड़ी सच्चाई सामने आ जाती है। पूरे वीडियो को देखकर पूरा मामला साफ हो जाता है कि इस फोटो को शरारतपूर्ण तरीके से काटा गया, जिसे देखकर ये धोखा हो सके कि Amit Shah आडवाणी को पीछे जाने को कह रहे हैं, लेकिन कहानी तो कुछ और ही है। दरअसल वीडियो में आप देख सकते हैं कि Amit Shah Advani को पीछे बने मंच की तरफ जाने का इशारा कर रहे हैं, जहां से उन्हें भाषण देना था। देखा जा सकता है कि आडवाणी मंच पर जाते भी हैं। असली वीडियो में भी नेताओं की आवाज सुनाई नहीं दे रही, लेकिन देखने से ये भी लगता है कि पहले शाह आडवाणी से पूछते हैं कि वो बैठकर बोलेंगे या मंच पर, जिस पर आडवाणी बोलते हैं कि वो मंच पर जाकर बोलेंगे। आपको बता दें कि ये वीडियो अगस्त 2014 में दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में हुए बीजेपी के राष्ट्रीय अधिवेशन का है। इस कार्यक्रम में बीजेपी के कई दिग्गज नेता मौजूद थे। वीडियो में एक जगह पर Amit Shah आडवाणी के पैर छूते हुए भी नजर आ रहे हैं। वहीं बीजेपी में लालकृष्ण आडवाणी का अपमान होने लगा है या नहीं, ये बहस का विषय है, लेकिन कम से कम इस वीडियो में आडवाणी की बेइज्जती का दावा बिल्कुल गलत है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ।